आज हम सीखेंगे दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करना। चलिए एक खेल खेलें। इस खेल में हम तीन वर्ग लेंगे। पहले और तीसरे वर्ग में सिर्फ एक संख्या लिखी जा सकती है, जबकि बीच वाले वर्ग में अनेक संख्याएँ लिखी जा सकती है। इस खेल का नियम यह है कि बीच में दर्शाए गए वर्ग में सिर्फ ऐसी संख्याएँ लिखी जा सकती है जिसका मान पहले वर्ग में लिखी संख्या से अधिक लेकिन तीसरे वर्ग में लिखी गई संख्या से कम हो, यानी कि दूसरे वर्ग की संख्या का मान पहले और तीसरे वर्ग में लिखी संख्याओं के मान के बीच में हो। तो चलिए खेल की शुरुआत करें। यदि पहले और तीसरे वर्ग में प्राकृत संख्याएँ यानी नेचुरल नंबर्स सैंतीस और इकतालीस हो, तो बीच वाले वर्ग में कौन सी प्राकृत संख्याएँ लिखी जा सकती है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। इस वर्ग में हम अड़तीस, उनतालीस और चालीस इत्यादि प्राकृत संख्याएँ लिख सकते हैं। इनके अलावा कोई भी प्राकृत संख्या नहीं लिख सकते। इसी तरह किन्हीं भी दो प्राकृत संख्याओं के बीच निश्चित प्राकृत संख्याएँ होती है। अब मान लीजिए पहले और तीसरे वर्ग में हमने पूर्णांक यानी इंटीजर्स ऋण तीन और तीन लिखे, तो बताइए बीच वाले वर्ग में कौन से पूर्णांक लिखे जा सकते हैं? सोचिए सोचिए। आपका जवाब बिल्कुल सही है। इसमें हम ऋण दो, ऋण एक, शून्य, एक, दो पूर्णांक लिख सकते हैं। इनके अलावा और कोई भी पूर्णांक नहीं लिख सकते। इस तरह से किन्हीं भी दो पूर्णांकों के बीच निश्चित पूर्णांक होते हैं। अब क्या आप बता पाएंगे कि यदि हमें बीच वाले वर्ग में ऋण तीन और तीन के बीच आने वाली परिमेय संख्याएँ यानी Rational Numbers लिखनी होती तो वे कौन सी होगी? चलिए हम बताते हैं। हम ऋण तीन को ऋण तीस बटे दस लिख सकते हैं। इसी तरह तीन को तीस बटे दस लिख सकते हैं। इस तरह से अब ऋण तीन और तीन के बीच इस प्रकार परिमेय संख्याएँ लिखी जा सकती है। इसी तरह हम ऋण तीन को ऋण तीन सौ बटे सौ और तीन को तीन सौ बटे सौ इस प्रकार भी लिख सकते हैं। इन्हें देखकर अब हम कह सकते हैं कि इनके बीच इस प्रकार परिमेय संख्याएँ लिख सकते हैं। हम ऋण तीन को ऋण तीन हजार बटे एक हजार और तीन को तीन हजार बटे एक हजार भी लिख सकते हैं। इस प्रकार इनके बीच अब हम इत्यादि परिमेय संख्याएँ लिख सकते हैं।
इसी प्रकार हम किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच अपरिमित यानी इनफाइनाइट परिमेय संख्याएँ ज्ञात कर सकते हैं, यानी कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच अपरिमित परिमेय संख्याएँ होती है। जरा सोचिए, क्या हम परिमेय संख्या सात बटे दो को ऋण तीन और तीन के बीच की परिमेय संख्या कह सकते हैं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यदि ए बी सी तीन परिमेय संख्याएँ जहाँ ए सी से कम है, तब बी इन दोनों के बीच की परिमेय संख्या केवल उस स्थिति में कहलाएगी जब बी ए से बड़ी लेकिन सी से छोटी हो। यहाँ सात बटे दो बराबर तीन और एक बटे दो है, जो कि ऋण तीन और तीन दोनों से बड़ी संख्या है, इसलिए हम इसे ऋण तीन और तीन के बीच की संख्या नहीं कह सकते। इसी तरह संख्याओं के मानों की तुलना करके आप यह पता कर सकते हैं कि कोई संख्या दी गई संख्याओं के बीच में आती है या नहीं। यह तुलना संख्या रेखा पर भी की जा सकती है। चलिए अब दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने की कुछ दिलचस्प विधियाँ सीखें। मान लीजिए हमें दो बटे नौ और छह बटे सात के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करनी है। इसके लिए पहले हम दोनों परिमेय संख्याओं का हर समान करेंगे। चूँकि दो बटे नौ के हर नौ और छह बटे सात के हर सात का लघुत्तम समापवर्त्य यानी एलसीएम तिरसठ है, इसलिए हम प्रत्येक परिमेय संख्या के अंश और हर दोनों को उपयुक्त संख्या से गुणा करके दोनों परिमेय संख्याओं का हर तिरसठ करेंगे। इससे हमें दो बटे नौ की तुल्य परिमेय संख्या यानी इक्विवेलेंट रैशनल नंबर चौदह बटे तिरसठ और छह बटे सात की तुल्य परिमेय संख्या चौवन बटे तिरसठ प्राप्त होगी। अब इनके बीच पंद्रह बटे तिरसठ, सोलह बटे तिरसठ से बावन बटे तिरसठ, तिरपन बटे तिरसठ इत्यादि परिमेय संख्याएँ लिखी जा सकती है। अब चलिए दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने की एक और दिलचस्प विधि सीखें। इसे हम दो बटे नौ और छह बटे सात के बीच की परिमेय संख्याएँ ज्ञात करते हुए समझेंगे। पहले हम इन परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा यानी नंबर लाइन पर निरूपित करेंगे। संख्या रेखा पर शून्य से एक के बीच की दूरी को नौ बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से दो भाग लेकर हम संख्या दो बटे नौ दर्शा सकते हैं। इसी तरह हम शून्य से एक के बीच की दूरी को सात बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से छह भाग लेकर संख्या छह बटे सात दर्शा सकते हैं।
अब हम दो बटे नौ और छह बटे सात का माध्य यानी मीन ज्ञात करेंगे। किन्हीं दो परिमेय संख्याओं a और b का माध्य a धन b बटे दो होता है। इस तरह से हम दोनों परिमेय संख्याओं के योग को दो से विभाजित करेंगे। इससे हमें दो बटे नौ और छह बटे सात का माध्य चौंतीस बटे तिरसठ प्राप्त होगा। यह दो बटे नौ और छह बटे सात के बीच की परिमेय संख्या है। इसी तरह क्या आप दो बटे नौ और चौंतीस बटे तिरसठ का माध्य ज्ञात कर सकते हैं? वीडियो रोककर प्रयास कीजिए। चलिए हम बताते हैं। यह हम इस प्रकार करेंगे। इससे दो बटे नौ और चौंतीस बटे तिरसठ के बीच की परिमेय संख्या चौबीस बटे तिरसठ प्राप्त होगी। इस तरह हम दो बटे नौ और छह बटे सात के बीच अपरिमित परिमेय संख्याएँ ज्ञात कर सकते हैं। तो आज हमने सीखा दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करना। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ उदाहरण देखेंगे।